स्वागा तक सभी का एक नए वीडियो में आज का वीडियो है भेजा से बक़ोर भेजा ळो बक़ोर का वीडियो है और हम आपको भेजा बजार जहांपे लगता है वहां से हम आपको फोटेज दिखाने के कोशिस कर रहे हैं और यहाँ पर पाया नमर एक और दो और तीन का काम चल रहा है साथी चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सस्क्राइब और बेल आकान फिरेश कीजे ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे और सबसे पहले आप वीडियो देख पाएंगे के हम आपको भेजा बजार के पास से लोकेशन है यहां का हम आपको लोकेशन दिखा रहे हैं और यहां पर अबाटमेंट का काम जो है यहां पर चल रहा है हम आपको पास जाकर वहां का कुछ फोटेज दिखाने की कोशिश करेंगे और वीडियो में बने रहे हैं लाज टेक देखिए काफी लंबा वीडियो होने बाले हैं और सब कुछ जान पाएंगे इसी वीडियो में अब हम आपको कोशी डैम मार्क से फोटेज दिखाने की कोशिस कर रहे हैं और यहाँ पर बहुत बड़ा मार्केट लगता है भेजा का यहाँ से चार सरक जो है कनेट करता है एक आपको गोगडिया लेके जाएगा और एक लक्षमी पूर लेके जाएगा और एक ठेंगा लेके जाएगा यह जो सामने आप सरक देख रहे हैं यह सरक आपको बारसाम भागमानपूर ठेंगा लेके जाएगा और यहीं सरक भेजा टू बकोड बिरिज में कनेट करेगा यहाँ से भी एक बिरिज बनेगा और एक और बिरिज बनेगा जो की उतर साट से और एक बिरिज बने वहां पर यहां से और वहां का विरिज जो है दो विरिज बनेगा जो एकी विरिज में कनेट करेगा इसी जगह से आपके सामने जो बन रहा है विरिज यही विरिज में जूरेगा यही रास्ता और एक दो पीपल का पेर है वहां से भी एक इसी तरह का विरिज बनेगा वहां जाकर हम आपको फोटेज दिखाने की कोशिज करेंगे इस वीडियो में आपको सारी अपडेट दिया जाएगा कहाँ परोच रोड बनना है और कहाँ पर जुरना है और कहाँ पर क्या बनना है सभी आपको अपडेट दिया जाएगा इसी वीडियो में सबसे पहले आपको जहा काम और जाएगा जहांपर कामने में यहां पर वि रिज बन रहा है और कि यहां पर काम 2003 का banco कंशुर्ण किया गया है दिद आपरposal recollect और इसके जिस्ट वगल में विरिज का निर्मान चल रहा है जहां पर चार बंदी का काम चल रहा है वहाँ पाइल का काम चल रहा है वहाँ पर और हम आपको पहला जो एपॉर्ट्मेंट है वहां का हम गुमा पाकर दिखा देते हैं कि इसका कैसा बनाया गया है और कैसा काम चल रहा है इस विडिज का निर्मान यहीं से सुरू हुआ था और इसी बेड़ी से कनेट किया जाएगा एपरोच रोडड़क यहीं से बनेगा और ठेंगा की तरफ से जो मार्ग आ रहा है उसी मार्ग में यहां से नाया रास्ता बनेगा इस बिरिज से काम धुआदार तरीके से चल रहा है और 2024 तक बनकर तयार हो जाएगा और काफी लंबा बिरिज बन रहा है लगभग 13 किलोमीटर का बन रहा है यहां पर यह लाल पेंटिंग किया हुआ हुनमान जी का मंदीर है और इसी मंदीर के सामने सामने बन रहा है नाया बिरिज जिनका काम जो है वो जोडो सोड़ से चल रहा है और आपके सामने में उनका फोटेज है पहला बिरिज आपने देख लिया हम आपको अब दूसरा बिरिज बनेगा जहां पर वहां पर हम आपको ले चलते हैं और इसी जगह से दो पेर है इसी जगह से और एक बिरिज बनेगा यहां तक यहां से पुडवी सैट एक जक्सन बन रहा है जक्सन पर दो पूल जो है वो ज जक्सन से जुड़ेगा और जक्सन से और एक इसी कोशी डैम में जुड़ेगा इसी दो पेर के पास जुड़ेगा पीपल पेर है यहां पर पीपल पेर से और एक नया बीरीज बनेगा जो कि हमने आपको पहले दिखाया था उसी तरह का बिरीज यहां पर भी निर्मान किया जाएगा जो कि अभी यहां पर काम नहीं चल रहा है कुछ दिन के बाद यहां पर भी कामा स्टार्ट हो जाएगा अभी जो मिट्टी भराय का काम किया गया है बिरीज के पास जो आवा गवन होता है ट्रक उसी ट्रक के लि वहांका कुछ फोटेज यहां से दिख रहा है एक G.C.V है वहां पर भी काम चल रहा है वहां पर एक पूल बन रहा है पहले आपको दिखाया था उसी पूल का जैस्ट बगल में यहां पर भी पूल का निर्मान किया जाएगा और जक्सन में जूर जाएगा उस पेर के आगे काफी बारा अबार्टमेंट का काम चल रहा है और वहाँ पर इस पेर के आगे बहुत बारा अबार्टमेंट का काम चल रहा है वहाँ से एक भेजा मार्केट में जो बिरिज बन रहा है वो जूर जाएगा और इसी जगह से और एक बिर्ज बन रहा है उसी बिर्ज में जुर जाएगा बकोर से बिर्ज बन कर आएगा और 500 मिटर आगे वहां पर दो बिरिज का जुरौव हो जाएगा इस तरह से यहां पर इस बिरेज का काम चल रहा है और यह जहां पर हम आपको लोकेशन दिखा रहे हैं कोसी डैम मार्ग कहा जाता है और यह आपको सीधा सरक जो है आपको घोगाटिया लेके जाएगा और इसी सरक से जो है एपरोच रोट का काम किया जाएगा जो कि यहां से इसलामपूर तक एपरोच रोट का काम किया जाएगा जो कि काम चालू है अंडर पास बन रहा है फूल फूल या बन रहा है पानी निकाशी का फूल बन रहा है और यहां से हम आपको अभी घोगाटिया की तरफ यह लाइन जा रहा है और यहां से रास्ता जूरेगा अप्रोच रोट बनेगा हम आपको उसके पास जाकर दिखाने की कोशिस करेंगे जहां पर अंडर फास का काम चल रहा है यही जो मिट्टी है यही अप्रोच रोट है यहां बार काफी पत्थर जुर्द है लाया इसलामपूर में है इसलामपूर से सेंगमेंट आता है बिरिज बनाने का उस दो पेड़ के पास से आये थे और आपको एप्रोच रोड जहां पर बन रहा है वहां पर लेके आ गया है और यह अहां का अंडर पास बन रहा है और इनके 500 मिटर आगे यहां से और एक पानी निकासी का फूल का काम चल रहा है और वो सफेद जो यहां से बिल्डिंग दिख रहा है वहां पर यह अपरोच रोड जो है वो जूड जाता है लश्मीपूर से जो सरक आता है उसी सरक में ये अपरोच रोड जो है वो जुड़ जाता है इसी तरह से अपरोच रोड का काम चल रहा है हम उस बिल्डिंग के पास दिखाने की कोषिस करेंगे उस building के पास आ गये है और यही पर जो approach road जो बन रहा था इसी पर connect करेगी यही सरक पर यही सरक आपको लचमीपूर से आता है और भेजा में जूड़ जाता है तो इसी सरक में approach road जो है जूड़ जाएगा और नया सरक यहां से बनेगा हम आपको अच्छा से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं और पहला जो उस पेड़ के पास थे और उस पेड़ से यहां तक approach road का काम चल रहा है और बीच बीच में पूल पूल या अंडरपास का भी काम चल रहा है पानी निकासी का पूल का भी काम चल रहा है और यही पर नया सरक बनेगा जो की लचमीपूर से भेजा जो नया सरक है उसी सरक में यह approach road मिल जाएगा सुपोल से जो सरक आएगा भेजा आएगा भेजा से मदेपूर जहारपूर नया जो कमला बिरिच बन रहा है उसी कमला बिरिच में यह सरक जो है जुरा हो जाएगा connectivity मिलेगी और जाने के लिए आसान हो जाएगा अब हम आपको जहांपर sentiment बन रहा है वहांपर लेके आगए है और यहांपर भेजा से बकौर का जो bird बन रहा है उसका Man Office है यहांपर sentiment का हम आपको zoom करके दिखाने की कोशिष करेंगे और यहांपर भेजा बकौर का जो बिरिज बन रहा है यहां से मैंड आपिस है और यहां पर सब कुछ बनता है फूल का फूलिया का अभी जिस लोकेशन पर है यह इसलामपूर गाउं है और इसलामपूर गाउं में बनाया गया है आपिस इसी तरह का वीडियो के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब किजिए सेड कीजिए और कमेट कीजिए मिलते हैं आप से हम नेश्ट वीडियो में जाहिन